आयोध्या जन्पद के सिद्ध पीट सिरी संकट हरण हरुमान मंदिर महाजनी टोला के जीरड ध्यार के बाद बैदिग रीत रिवाज से प्राणपर्तिष्ठा हुई वहीं इस प्राणपर्तिष्ठा के बाद धूमधाम से भव्य शोभायात्रा निकाली गई ये शोभायात्रा महाजनी टोला से होकर दोधमंडी चवक होकर महाजनी टोला सिरिसंकट हरण मंदिर पर समाप्त हुई जिसमें कानपुर के कलाकारों द्वारा अद्भुध जांकियों का आयोजन हुआ और समस्त कार्करमों के बाद भंडारे का भी आयोजन किया जाएगा इस दवरान आयोजक श्यामकुमार नाग ने बताया कि मंदिर के जिर्णो धार में सभी छेत्रबासियों का योगदान है जिसमें सभी ने इस शोभायात्रा में बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया है परिष्ठा का था और हनमान जी का प्राण परिष्ठा हुआ है साथ साथ स्रीजी नंदी जी का भी अस्थापना हुआ है और ये लोहार गली मानी टोला के महले में हुआ है और मेरा यहाँ पर परिष्ठान है SS Mobile and SS Reef Center और सभी महलों के वासी के मिलने के कारण सभी ये काम हुआ है स्री हनमान जी का प्रजिश्ठान हुआ है जलूस यहाँ से महानी टोला होते चो ये टकसाल होते हुए हट्टी मरानी से होते हुए यहाँ पर वापस आ गया यात्रा में संतिंग सवासो के आसपास सामिल दे इसके बाद यहाँ पर बंडारे का कारकम है और जहांकी का भी प्रोग्राम है ये चलेगा ग्यारा वजे तक साथ बजे से प्रोग्राम चालू रहेगा बंडारे का और ग्यारा वजे तक चलेगा और बंदारे के साथ साथ जहांकी का भी आनंद लोग लेते रहेंगे मेरा नाम श्याम कुमारनाग श्यामू